Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है Immunity. तो Immunity जो अपन का टर्म है वो जैसे कि अपन डेली एनवायरनमेंट में बहुत सारे बैक्टीरिया वायरस से इंटरफेयर करते हैं और बहुत सारे बहुत सारे पैथोजन जिनको अपन पैथोजन बोलते हैं उनसे इंटरफेयर करते हैं जो अपन को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो उसके अगेंस्ट अपन की बॉडी में एक सिस्टम पाया जाता है जो उसको रेजिस्ट करता है अंदर आने से, उसके वही कैपेबिलिटी क्या कहलाती है अपन की Immunity. तो Immunity is defined as the capacity of body to resist pathogenic agents. Pathogenic agents जो भी अंदर आ रहे हैं उनको रोकने की क्षमता ही क्या कहलाती है अपन की Immunity. It is the ability of body to resist the entry of different types of foreign bodies like bacteria, virus, toxin substance. तो कोई भी बैक्टीरिया, वायरस या टॉक्सिन सब्सटेंस को बॉडी के अंदर आने से रोकना ही क्या कहलाती है अपन की Immunity. ठीक है, अब क्लासिफिकेशन देखते हैं Immunity कितने टाइप की होती है। तो Immunity होती है इनेट Immunity और एक्वायर्ड Immunity. इनेट मीन्स जन्मजात, जो पैदा पैदा होने के साथ ही अपन के बॉडी में पाई जाती है वो क्या होती है इनेट Immunity. और एक्वायर्ड जो पैदा होने के बाद एक्वायर्ड करते हैं अपन लोग। अब इनेट मीन्स जन्मजात हो सकती है, नॉन स्पेसिफिक और स्पेसिफिक भी हो सकती है। तो नॉन स्पेसिफिक ऐसी कि वो है हर तरह के बैक्टीरिया पे वही काम कर रही है, जबकि स्पेसिफिक किसी स्पेसिफिक बैक्टीरिया या वायरस के लिए काम करती है। तो इनेट का दो टाइप हो जाएगा, नॉन स्पेसिफिक और स्पेसिफिक। जबकि एक्वायर्ड Immunity में क्या होते हैं, active और passive. Active means natural acquired, naturally अपन ने इसको एक्वायर्ड किया है। नेचुरली कैसे, क्योंकि बॉडी के अंदर से इसमें एंटीबॉडीज़ वगैरह प्रोड्यूस होगी, तो इसको क्या बोलेंगे अपन, active या नेचुरली एक्वायर्ड। और passive वाले में क्या रहेगा, आर्टिफिशियल, मीन्स अपन किसी दूसरे से या किसी अदर पर्सन से अपन क्या एंटीबॉडीज़ एक्वायर करेंगे, तो ये कौन सी passive Immunity रहेगी। ठीक है, अब अपन मेन इसमें डिफरेंस पता है, अपन को यूनिवर्सिटी में पूछा जाता है क्या, active and passive Immunity में अंतर। ठीक है, तो इसको अपन देखते हैं। सबसे पहले प्रोडक्शन, तो प्रोडक्शन कौन करता है, antibodies are produce by bodies on immune system in response to antigen. तो active Immunity में क्या बॉडी खुद प्रोड्यूस करती है, और जबकि passive Immunity में receive passively by the host, तो किसी दूसरे से या किसी दूसरे से प्रोड्यूस करवा के, जैसे कि अपन का वैक्सीन वगैरह रहता है वो passive Immunity के अंतर्गत आता है, क्योंकि अपन क्या करते हैं होस्ट से पहले एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करवाते हैं और फिर उसको क्या ए, किसी के अंदर डाल देते हैं, या कोई किसी को सांप ने काट लिया तो ये ये जितने भी उनको एंटीबॉडीज़ का डोज दिया जाता है वो किसके अंतर्गत दिया जाता है, passive Immunity के अंतर्गत दिया जाता है। ठीक है, अब क्या होता है इसमें क्या होती है नेगेटिव फेज। तो जब शुरुआत में क्या होती है एंटीबॉडीज़ जितनी बची रहती हैं तो वही सबसे पहले लड़ती हैं, तो उसके बाद और एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन होता है जब उसकी पूरी प्रोसेसिंग हो जाती है। ठीक है, तो जो शुरुआत में जो एंटीबॉडीज़ बच रहती हैं उनके साथ जब एंटीजन इंटरफेयर करता है तो क्या थोड़ी सी कम होने लगती है एंटीबॉडीज़। तो ये जो एक ग्राफ है इसमें क्या है, सबसे पहले वो क्या पहले बराबर थी, फिर थोड़ा घटते हैं, यहाँ पर थोड़ा स्लाइड थोड़ा सा घटेंगे और फिर उसके बाद बढ़ने बढ़ते हैं। ठीक है, तो ये पहले लेटेंट पीरियड, इसके बीच में लेटेंट पीरियड भी आता है, तो ये सबसे पहले क्या Immunity है, जो एंटीबॉडीज़ हैं पहले, और फिर उसके बाद थोड़ा सा घटेंगी, थोड़ा सा घटने के बाद फिर ऊपर अपने बढ़ती हैं, ठीक है, थोड़ा सा लेटेंट पीरियड लेके। तो नेगेटिव फेज इसलिए आई क्योंकि पहले से जो स्टोर एंटीबॉडीज़ थी उनका यूज हो गया है, अब नई एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन होना है, ठीक है, इतना समझ आया। तो negative phase developed when immunity is transiently lowered due to antigen combining with pre existing antibodies and lowering their level. तो पहले से एग्जिस्ट जो एंटीबॉडीज़ हैं उनके साथ इंटरफेयर करने की वजह से नेगेटिव फेज डेवलप होती है, जबकि passive Immunity में ऐसा कुछ नहीं होता क्योंकि ये बाहर से एक्वायर्ड करी गई, इसमें बॉडी फंक्शन का कोई काम ही नहीं है, ठीक है। फिर इसके बाद अपन देखते हैं लेटेंट पीरियड। तो लेटेंट पीरियड मतलब एक काम करने के लिए एक टाइम चाहिए होता है। जैसे अपन की बॉडी का अंदर से अगर बॉडी के एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन हो रहा है तो उसके लिए कुछ तो टाइम लगेगा एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करने के लिए। तो this is time required for generation of antibodies and immunocompetent cell, जो कहाँ से कब से कब तक हो सकता है, चार दिन से चार हफ्ते तक में प्रोड्यूस हो सकती हैं एंटीबॉडीज़, ठीक है। जबकि इसमें कोई लेटेंट पीरियड नहीं होता। किस वाले में, अपन की passive वाले में कोई भी लेटेंट पीरियड नहीं होता है, ठीक है। फिर अपन का सेकेंडरी रिस्पॉन्स, हाँ ये ये मेन है। सेकेंडरी रिस्पॉन्स होता है कि पह-, पहली बार में तो वो पहचान जाएगा कि हाँ चार दिन से चार हफ्ते में उसने रिस्पॉन्स दिया है, लेकिन दूसरी बार में जब उसको पहले से पता रहेगा, क्यों किस वजह से, ये मेमोरी सेल्स की वजह से होता है, तो पहले से उसको पता रहेगा कि ये इससे मैं इंटरफेयर पहले से कर चुकी हूँ, एंटीबॉडीज़ को सबको पता रहेगा, तो सेकेंड टाइम में बहुत ही इनहेंस रिस्पॉन्स आता है, जबकि passive वाले में ऐसा कोई भी नहीं होता। तो it is due to immunological memory, immunological memory की वजह से ये सेकेंडरी रिस्पॉन्स आता है, जिसमें क्या होता है, second time more enhance time response कैसा रहता है, मोर एनहेंस रहता है, there is no immunological memory, तो इस वजह से इसमें सेकेंडरी रिस्पॉन्स नहीं रहता है। Duration, it is long lasting and it is short lasting. क्यों ये लॉन्ग लास्टिंग इस वजह से है क्योंकि इसमें सेकेंडरी रिस्पॉन्स भी आ रहा है और सेकेंडरी और वो खुद की बॉडी एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन कर रही है, जबकि इसमें क्या है दूसरे लोगों दूसरी चीज़ से अपन एक्वायर कर रहे हैं तो वो ख़त्म भी हो सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेबिलिटी एंड इम्यूनोडेफिशिएंट, तो ये इम्यूनोडेफिशिएंट में एप्लीकेबल नहीं है, जबकि ये, ये इम्यूनो डेफिशिएंट में एप्लीकेबल है। क्यों? क्योंकि अपन ने दूसरे से एंटीबॉडीज़ प्रोडक्ट्स किए हैं और किसी दूसरे में अपन ट्रांसफर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अपन के होगा क्या, सिर्फ डिफरेंस होगा active और passive Immunity में अंतर थे। इतना अपन के लिए Immunity मतलब जितना मैंने बता दिया इतना यूनिवर्सिटी के लिए बहुत है active और passive में। अब आगे देखते हैं अपन लोग कि कैसे इनकी मैकेनिज्म होती है, कैसे ये डेवलप्ड होती है Immunity, ठीक है। अब देखते हैं अपन लोग डेवलपमेंट ऑफ ह्यूमरल Immunity. तो देखिए ह्यूमरल Immunity के डेवलपमेंट के लिए अपन को यूनिवर्सिटी में दो टाइप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एक तो मैंने अभी Immunity का आपको बता दिया कि Immunity पे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, Immunity कहलाता क्या है, उसके टाइप्स पे, active और passive पे, ठीक है। फिर उसके बाद ये पूछ सकता है कि ह्यूमरल Immunity के रिस्पॉन्स बताओ, कितने रिस्पॉन्स होते हैं और किस तरह से वो रिस्पॉन्स देती है। फिर उसके बाद उसका ह्यूमरल Immunity की मैकेनिज्म भी पूछ सकता है कि किस तरह से वो एंटीजन को रजिस्ट करता है। तो पहले अपन देखते हैं उसकी कि कैसे रिस्पॉन्स देता है, फिर उसके बाद हम देखेंगे मैकेनिज्म, ठीक है।
Humoral immunity, humoral means humour, humour का मतलब होता है फ्लूइड, मीन्स ब्लड। तो ब्लड के अंदर मतलब फ्लूइड्स के द्वारा जो Immunity प्रदान की जाए वो क्या कहलाती है अपन की ह्यूमरल, ह्यूमरल Immunity. तो उसमें क्या होता है, एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन होता है। तो humoral immunity is mediated by antibodies and so it is called antibodies mediated immunity, क्योंकि इसमें एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन होता है इसलिए इसको क्या कहा गया, एंटीबॉडीज़ मीडिएटेड Immunity, ठीक है। The antibodies are produced by the plasma cells which in turn are produced by the B beta lymphocyte. तो ये एंटी प्रोड्यूस जो एंटीबॉडीज़ हैं वो प्रोड्यूस किसके द्वारा की जा रही हैं, प्लाज्मा सेल्स के द्वारा। और जो प्लाज्मा सेल है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस की जा रही हैं, बीटा बी लिम्फोसाइट के द्वारा प्रोड्यूस की जा रही हैं, ठीक है। अब देखते हैं अपन लोग इसके ह्यूमरल रिस्पॉन्स का किस तरह से रिस्पॉन्स देती है। तो ये रिस्पॉन्स होता है दो टाइप का, कितने टाइप का, दो टाइप का रिस्पॉन्स होता है। एक होता है प्राइमरी ह्यूमरल रिस्पॉन्स और दूसरा होता है सेकेंडरी ह्यूमरल रिस्पॉन्स, ठीक है। प्राइमरी ह्यूमरल रिस्पॉन्स में क्या होता है, antigen introduce first time body, मतलब पहली बार जब एंटीजन अंदर पहुंचता है तो पहली बार में क्या होता है, लेटेंट पीरियड आता है। लेटेंट पीरियड कितना, चार हफ्ते से चार, चार मतलब चार दिन से चार हफ्ते तक का हो सकता है, जिसमें क्या होता है वो पह-, पहले से तैयार नहीं रहता, तो जितनी एंटीबॉडीज़ रहती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं, तो फिर उसको वापस से एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन करनी होती है, जो प्रोसेसिंग होगी एंटीजन की, बहुत सारी एंटीबॉडीज़ प्रोडक्शन में टाइम लगेगा। तो response of body's immune system to antigen which introduce into first time, जब पहली बार कोई एंटीजन घुस-, ए, अंदर आता है बॉडी के, तो उसके लिए जो रिस्पॉन्स होता है उसको क्या बोलते हैं अपन लोग, primary humoral response. Always there is a latent period varying four days to four week before primary response. तो प्राइमरी रिस्पॉन्स के पहले ये लेटेंट पीरियड भी इसमें होता है, ठीक है। सेकेंडरी रिस्पॉन्स में क्या होता है, response of body's immune system to antigen which introduce in bodies in second time. तो ऑन सेकेंड टाइम, सेकेंड टाइम जो एंटीजन अंदर आया बॉडी के, तो उसके लिए जो रिस्पॉन्स होता है अपन की ह्यूमरल Immunity का, उसको क्या बोलते हैं अपन, सेकेंडरी रिस्पॉन्स, ठीक है। Such response occur more quickly and more abundantly, ये बहुत तुरंत होते हैं, मतलब इसमें लेटेंट पीरियड या तो होता ही नहीं होगा या बहुत कम होता होगा, because the human immune system is liable to retain the memory of a prior antigen exposure for a long period and produce enhanced response. तो उसके पे अंदर क्या पहले से मेमोरी रहती है कि हाँ ये एंटीजन पहले आ चुका है, तो पहले से वो क्या तैयार रहती हैं और बहुत सारी एंटीबॉडीज़ पहले से जमा करके रखती हैं, जैसे ही वो आया उस पर अटैक कर देती हैं और एनहेंस रिस्पॉन्स करती हैं, ठीक है। अपन ग्राफ में आराम से आसानी से देख सकते हैं कि देखिए पहले प्राइमरी रिस्पॉन्स में क्या हुआ, चार हफ्ते तक जा रहा है, ठीक है, चार हफ्ते तक पीक जा रहा है, दो हफ-, दो से चार हफ्ते के बीच में जा रहा है, और बाप फिर जाके मतलब वो, ए, कहाँ तक बत-, ये बत्तीस तक ही पहुँच पाया। उसके जबकि सेकेंडरी रिस्पॉन्स में क्या बहुत सारे एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन हुआ और तुरंत लगभग दो से दूसरे हफ्ते के पहले ही तुरंत होके सेकेंडरी रिस्पॉन्स आया है, तो सेकेंडरी रिस्पॉन्स ज़्यादा रहा जबकि प्राइमरी कम रहा। तो इसमें भी अपन ग्राफ में भी आसानी से क्लियर हो जाता है कि सेकेंडरी रिस्पॉन्स में एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा करता है, जिससे ज़्यादा एनहेंस रिस्पॉन्स देता है, ठीक। अब अपन देखते हैं स्टेज ऑफ ह्यूमरल रिस्पॉन्स कि ह्यूमरल रिस्पॉन्स आने में कैसे, ए, कितनी स्टेज होती हैं और किस तरह से एक एंटीजन की प्रोसेसिंग करके उसको रिस्पॉन्स दिया जाता है, ठीक है।